हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Akshay Soni और स्वागत है आपका Apex Academy में। फ्रेंड्स, आज हम गुजरात की टॉप इंजीनियरिंग कॉलेज के बारे में डिस्कशन करेंगे ताकि आपको एक हेल्प मिल सके कि जज करने का कि किस इंजीनियरिंग कॉलेज में आ, कितना रैंक चाहिए उसमें एडमिशन लेने के लिए और उसकी ईयरली फीस कितनी होगी, उसके बारे में हम डिस्कशन करेंगे। तो friends, first engineering college, top की जो इंजीनियरिंग कॉलेज है फर्स्ट नंबर की, वो है आईआईटी गांधीनगर। अगर आईआईटी गांधीनगर में आपको एडमिशन लेना है तो आपकी all India rank J double में होना चाहिए, जे डबल ई एडवांस में होना चाहिए। ऑल इंडिया रैंक 1500 टू 2000 के बीच में अगर आपका रैंक है तो उसमें आपको एडमिशन मिल सकता है। वहाँ का जो कैंपस सिलेक्शन होता है वो मैंने maximum friends two twenty to twenty five lakh per annum का मैक्सिमम पैकेज आपको मिल सकता है। वहाँ की फीस फ्रेंड्स होती है 2.5 लाख पर ईयर, ढाई लाख पर ईयर उसकी फीस रहती है। गुजरात में फ्रेंड्स दूसरा रैंक अगर करें, गुजरात में अगर दूसरे नंबर की कॉलेज है तो वो है फ्रेंड्स सूरत में आई हुई S V N I T। वो एन I T college है और वो है सेंट्रल बेस्ड कॉलेज, मतलब आपको अगर उसमें एडमिशन लेना है तो आपका जे डबल ई में स्कोर होना चाहिए all India rank fifty five hundred to sixty hundred, मतलब पचपन सौ से सिक्स थाउजेंड तक का अगर आपको रैंक है जे डबल में ऑल इंडिया रैंक, तो आपको S V N I T Surat में एडमिशन मिल सकता है। वहाँ की फीस है friends approx 1.2 lakh per year, वहाँ की फीस अप्रोक्स 1.2 लाख पर ईयर है। ओके, और और एस वी एन आई टी से आपको पैकेज मिल सकता है 10 लाख टू 20 लाख पर एनम तक मिल सकता है। जैसी कंपनी आएगी उसके बेस पर ये जो पैकेज है वो वेरी होता रहेगा, पर मिनिमम आपको 10 लाख तक का पैकेज मिल सकता है अगर आपका स्कोर फाइनल ईयर में अच्छा रहता है तो। थर्ड नंबर की फ्रेंड्स कॉलेज आती है D A I I C T। ये जो कॉलेज है फ्रेंड्स उनको मैनेज करते हैं धीरूभाई अंबानी के बेटे मुकेश अंबानी। और इस कॉलेज में आपको अगर एडमिशन लेना है तो देखिए यहाँ पर रिजर्व कोटा होता है 50% गुजरात के स्टूडेंट के लिए। अगर गुजरात के कैंडिडेट होते हैं तो 50% गुजरात के कैंडिडेट को पहले लिया जाता है और उसके बाद की जो 50% सीट है वो आउट ऑफ गुजरात से ली जाती है। और आउट ऑफ गुजरात के लिए जो क्राइटेरिया है वो जे डबल ई बेस्ड उनका एडमिशन होता है। फीस की बात फ्रेंड्स करें तो 1.5 लाख पर ईयर उसकी फीस रहती है। उसका भी कैंपस जो सिलेक्शन है वो लगभग 10 लाख टू 15 लाख तक वेरी करता है। और फिर से मैं आपको बोल दूं, अलग अलग कंपनी का पैकेज अलग अलग हो सकता है। ये जो मैं वैल्यू आपको दे रहा हूँ, ये जो पैकेज का डिस्कशन कर रहा हूँ वो अप्रोक्सीमेट वैल्यू है। मिनिमम आपको 10 टू 15 लाख तो मिलता है अगर आप टॉप करते हो। फोर्थ नंबर की कॉलेज है friends MSU Baroda, Maharaja Sayajirao university Vadodara.
ये जो फ्रेंड्स कॉलेज है वो दो हिस्सों में है, मतलब गवर्नमेंट बॉडी भी है और सेल्फ फाइनेंस मतलब मैनेजमेंट बॉडी भी है उसकी। अगर गवर्नमेंट में आपको एडमिशन लेना है तो पूरे गुजरात में गुजरात बेस्ड जो एग्जाम होती है गुजसेट, उसमें आपका रैंक एक्चुअली मिनिमम 23 होना चाहिए अगर आपको कंप्यूटर या आईटी फील्ड में एडमिशन लेना है। और अगर आपको मैकेनिकल फील्ड में एडमिशन लेना है तो आपका जो रैंक है वो ऑल गुजरात में 214 मतलब 214 से तीन सौ तिरपन, मतलब दो सौ चौपन से तीन सौ तिरपन, मतलब 353 के बीच में आपकी अगर रैंक है तो आपको मैकेनिकल ब्रांच में एडमिशन मिल सकता है। अगर गवर्नमेंट बॉडी की बात करें फ्रेंड्स तो उसकी फीस है eight thousand rupees per year. Government है इसलिए फीस काफ़ी कम रहती है। अगर उसके कैंपस सिलेक्शन की बात करें तो फ्रेंड्स यहाँ पर campus selection on an average five lakh to eight lakh per annum मिल रहा है। पैकेज कितना मिलता है? Five lakh to eight lakh per annum. Fifth number की फ्रेंड्स बात करें तो ये है Nirma university, Nirma university Ahmedabad. ये पूरी जो यूनिवर्सिटी है वो गुजरात बेस्ड है, मतलब उसमें जो एडमिशन प्रोसेस है वो एसीपीसी थ्रू होता है। एडमिशन किसके थ्रू होता है? एसीपीसी के थ्रू होता है। और आपका गुजकेट में रैंक 420 टू 520 है। अगर गुजकेट में रैंक 420 टू 520 है तो आपको एडमिशन मिल सकता है कंप्यूटर ब्रांच में। अगर आपको मैकेनिकल ब्रांच में एडमिशन लेना है तो आपकी रैंक 1900 से 3000 तक होनी चाहिए, मतलब 3000 तक आप अगर, अगर आपकी रैंक है तो आपको निरमा यूनिवर्सिटी में मैकेनिकल ब्रांच मिल सकती है। इसकी फीस की फ्रेंड्स अगर बात करें तो पर एनम मतलब ईयरली फीस होती है इसकी 1.5 लाख पर ईयर। मिनिमम पैकेज यहाँ पर एवरेज पैकेज की अगर बात करें तो 5 टू 7 लाख का पैकेज होता है पर ईयर। ओके, उसके बाद फ्रेंड्स आता है PDPU, Pandit Deendayal petroleum university. Pandit Deendayal petroleum university, इसकी भी जो बॉडी है वो अंबानी साहब गवर्न कर रहे हैं, मतलब मुकेश अंबानी की जो बॉडी है वो यहाँ पर मैनेज करते हैं। और यहाँ पर भी friends same as D A C I I T, यहाँ पर भी 50% गुजरात के कैंडिडेट रिजर्व होते हैं और बाकी के 50% सीट जो होती है वो आउट ऑफ गुजरात के स्टूडेंट्स के लिए होती है। आउट ऑफ गुजरात के स्टूडेंट्स के admission J double E based, J double D के रैंक के बेस्ड पर होता है। यहाँ पर इसकी फीस फ्रेंड्स थोड़ी सी ज़्यादा है क्योंकि उसको गवर्न कर रहे हैं अंबानी साहब, तो इसकी फीस है अप्रोक्स 2.43 लाख पर ईयर, लगभग लगभग 2.5 लाख पर ईयर यहाँ की फीस रहती है। इसका भी package friends approximate seven lakh to ten lakh तक का आपको पैकेज मिल सकता है। अगर आप कैंपस सिलेक्शन आपका हो जाता है तो सेवन टू टेन लाख तक आपको पैकेज मिल सकता है। उसके बाद फ्रेंड्स आती है बीवीएम, बिरला विश्वकर्मा महाविद्यालय। ये फ्रेंड्स बीवी नगर में आई हुई है, ये फ्रेंड्स कॉलेज बीवी नगर में आई हुई है, आनंद डिस्ट्रिक्ट में।
अगर आपको ये बीवीएम भी फ्रेंड्स दो हिस्सों में होती है, गवर्नमेंट बॉडी भी है उसकी और मैनेजमेंट, मतलब उसका मैनेजमेंट कौन संभालता है, सीवीएम, सीवीएम चारुतर विद्या मंडल, सीवीएम ट्रस्ट संभालता है उसका मैनेजमेंट। अगर आपको गवर्नमेंट में जाना है, गवर्नमेंट में आपको एडमिशन लेना है, तो कंप्यूटर में मिनिमम आपका जो गुजसेट का रैंक है वो 35 टू 161 के बीच में होना चाहिए। 35 टू 161 के बीच में अगर आपका रैंक है तो आपको कंप्यूटर में एडमिशन मिल सकता है। अगर ये आपको मैकेनिकल में एडमिशन लेना है तो 250 टू 270 के बीच में आपका रैंक होना चाहिए। अगर फीस की फ्रेंड्स बात करूँ, फीस यहाँ पर बिल्कुल कम है क्योंकि गुजरात गवर्नमेंट उसको मैनेज करती है, गवर्नमेंट बॉडी को, तो one five double zero, fifteen hundred per year उसकी फीस रहती है। अगर एवरेज पैकेज की बात करूँ तो यहाँ पर friends five lakh to ten lakh के बीच में आपको पैकेज मिल सकता है अगर आपका कैंपस सिलेक्शन होता है तो। ओके, एंड एट नंबर की फ्रेंड्स कॉलेज है LD engineering college. LD engineering college Ahmedabad में, ये भी फ्रेंड्स दो हिस्सों में है, गवर्नमेंट बॉडी भी है और उसको मैनेजमेंट बॉडी भी है, मतलब प्राइवेट भी चलती है। अगर गवर्नमेंट की मैं बात करूँ तो आपको आपका गुजकेट का रैंक, गुजसेट का रैंक अगर फोर फाइव फोर्टी तक है, गुजसेट का रैंक अगर फाइव फोर्टी तक है तो आपको कंप्यूटर में एडमिशन मिल सकता है। और मैकेनिकल में अगर आपको एडमिशन चाहिए तो थ्री वन फाइव सिक्स मतलब थ्री थाउजेंड तक का रैंक है तो फिर भी आपको मैकेनिकल में एडमिशन मिल सकता है। इसकी फीस है friends fifteen hundred per year. Fees कितनी है फ्रेंड्स इसकी? फिफ्टीन हंड्रेड पर ईयर, क्योंकि गवर्नमेंट कॉलेज है। दूसरी भी फ्रेंड्स काफ़ी प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ है जो बहुत अच्छा मतलब पैकेज देती है, वहाँ पर एवरी ईयर अच्छा खासा कैंपस आता है। आ, मतलब मैं अगर बात करूँ तो डीडीआईटी जो नडियाद में है, दूसरी फ्रेंड्स कॉलेज है चांगा जो भी आनंद डिस्ट्रिक्ट में ही है, पारुल यूनिवर्सिटी है, ये सारी भी अच्छे कॉलेजेस है। पर मैंने जो ये आठ एट कॉलेज जो बताई है वो टॉप की कॉलेज है, वहाँ पर पढ़ने वाले स्टूडेंट क्वालिटी के आते हैं। आशा रखता हूँ मैंने जो भी आपको इन्फॉर्मेशन दी है वो आपके काम लगेगी, आपको यूजफुल होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेयर, लाइक, सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you very much.